हेलो बच्चों, वेलकम टू doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की इस बहुत ही स्पेशल क्लास में। मैं हूं अनुष्या, आपकी सोशल साइंस टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो एंड आई ऑल्सो होप कि आप लोग सुपर रेडी हो आज के इस सेशन के लिए। सो, आज के क्लास में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to complete syllabus on time. So अब आप लोग टेंथ क्लास में आ गए हो, है ना, थोड़े से बड़े हो गए हो एंड अब पहले की तरह नहीं है कि छोटा छोटा सा सिलेबस है, एक हफ्ता या एक मंथ पहले पढ़ा और सब कुछ खत्म हो गया। नहीं, अब आपका सिलेबस कंपैरेटिवली बहुत ही ज्यादा लेंदी है, ठीक है। तो आज के क्लास में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि पूरे साल हमको किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए ताकि हम अपने इस सिलेबस को ऑन टाइम फिनिश करें और बाकी बच्चों से रेस में थोड़ा सा आगे रहें। Okay, so needless to से आज का ये सेशन सुपर इंपॉर्टेंट है, सारे बच्चों को अच्छे से ध्यान से सुनना है। Without any further delay start करते हैं हम आज के इस लेक्चर को। तो फर्स्ट पॉइंट तो है स्टार्ट अर्ली, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, अगर हम इतने बड़े सिलेबस को बहुत जल्दी कवर करना चाहते हैं तो हमें शुरुआत भी थोड़ी जल्दी करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कल एग्जाम है और आज आप मेरे पास आके पूछ रहे हो कि Anushya Ma'am प्लीज बता दो कैसे सिलेबस को कवर करें। नहीं, हमें शुरुआत जल्दी करनी होगी, ठीक है। जब बाकी सारे बच्चे मौज कर रहे होंगे, फन कर रहे होंगे, हमें तब मेहनत करनी है, हमें रेस में हल्का सा आगे बढ़ जाना, ठीक है। तो शुरुआत हम जल्दी करेंगे। इनफैक्ट अभी से ही आपको शुरुआत कर देनी चाहिए, ओके। तो शुरुआत जल्दी करो ताकि बाद में जब बाकी सारे बच्चे स्ट्रेस में होंगे आप कामली अपने सिचुएशन को हैंडल कर पाओ, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, स्टार्ट अर्ली। जो हम लोग दिमाग में सोचते रहते हैं ना कि कोई बात नहीं कल करेंगे, अभी तो है टाइम, परसों करेंगे, है ना। एंड कई बार हम लोग क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि सात बजे पढ़ाई करना स्टार्ट करेंगे और सेवन फाइव टाइम हो जाता है, फिर हम सोचते हैं नहीं आठ बजे करते हैं स्टार्ट, है ना। तो ये आदतें अब हमें बदलनी होंगी। हम थोड़े से बड़े क्लास में आ गए हैं, टेंथ में आ गए हैं, है ना। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, जल्दी शुरुआत करो। उससे क्या होगा, आप बाकी बच्चों से थोड़ा सा आगे रहोगे इस रेस में, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, सेट टारगेट्स। इसका क्या मतलब है, हमें गोल्स बनाने होंगे, ठीक है। अब गोल्स मतलब बहुत ही बड़े-बड़े गोल्स बनाने की जरूरत नहीं है, हमें दो टाइप के टारगेट्स बनाने, ठीक है। तो एक टारगेट तो हमारा होगा शॉर्ट टर्म ठीक है, और एक टारगेट हमारा होगा लॉन्ग टर्म। ठीक है, ये मैं आपको समझाती हूँ। तो हमारे स्कूल्स में क्या होगा, बीच-बीच में यूनिट टेस्ट होते हैं, है ना। तो एक तो आपका शॉर्ट टर्म टारगेट होना चाहिए। हमें पता रहता है कि एक महीने के बाद हमारा यूनिट टेस्ट होगा, है ना। तो एक शॉर्ट टर्म टारगेट बनाओ कि इस एक महीने के अंदर मुझे इतने चैप्टर्स को कवर कर लेना है और यूनिट टेस्ट में फुल मार्क्स लाना है। ठीक है, ये हमारे शॉर्ट टर्म गोल्स हैं। जैसे अगर टीचर ने क्लास में बता दिया कि एक हफ्ते में आपका टेस्ट होने वाला है, तो कोई छोटा सा गोल बनाओ कि इस एक हफ्ते में कल हमें ये सब्जेक्ट कवर कर लेना है, परसों मुझे ये चैप्टर कवर कर लेना है। इस तरीके से छोटे-छोटे गोल्स बनाओ। ठीक है, इसके अलावा लॉन्ग टर्म गोल्स भी हमें सेट करने हैं। ठीक है, लॉन्ग टर्म गोल्स में क्या आ जाता है, हम, हमें पता होता है कि प्री बोर्ड कब होगा, है ना। एंड आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि डेट शीट क्या है आ, बोर्ड एग्जाम की। ऐसा नहीं होगा कि एक दिन पहले डेट शीट बताई जा रही है, ठीक है, एग्जाम से बहुत पहले आपको डेट शीट भी पता चल जाएगी, है ना। तो लॉन्ग टर्म गोल्स में हमें क्या सोचना है कि इस पूरे साल में मुझे इस तरीके से तैयारी करनी है कि पूरा सिलेबस मेरा कवर हो जाए और प्री बोर्ड्स में और बोर्ड एग्जाम में मैं मचा के आऊं। ठीक है, तो शॉर्ट टर्म गोल्स में हम लोग क्या देखेंगे कि हमारा जो वाइवा है, जो असाइनमेंट्स हैं और जो वीकली टेस्ट है, यूनिट टेस्ट है, इसमें हम लोग फोड़ के आए। और लॉन्ग टर्म गोल्स में हम क्या देखेंगे कि जो हमारे प्री बोर्ड के एग्जाम है, जो मेन बोर्ड के एग्जाम्स हैं, उसमें हम ऐसा क्या करें कि हमारे फुल मार्क्स आए। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, मेक नोट्स। तो अब तक आप लोग क्लास नाइन्थ में थे एंड आप लोगों ने इस पॉइंट को उतना सीरियसली नहीं लिया एंड आपका काम भी चल गया, है ना। आप में से काफी सारे ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने नोट्स को उतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी होगी, नोट्स कभी बनाए नहीं होंगे एंड आपको लग रहा होगा कि क्या जरूरत है नोट्स बनाने की, नाइन्थ तो हमने पार कर ही ली, टेंथ भी कर लेंगे। अब टेंथ और नाइन्थ में बहुत ज्यादा फर्क है, ठीक है। हमें पता है कि टेंथ में हर एक चीज की सीरियसनेस थोड़ी डबल हो जाती है, तो टेंथ में हमारा काम नोट्स के बिना नहीं चलेगा। ओके, या तो आप लोग खुद नोट्स बनाना स्टार्ट करो या फिर इसका क्या सोल्यूशन अभी मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगी, ठीक है। पर हाँ, नोट्स को हल्के में नहीं लेना, नोट्स बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। आ, ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि मान लो कल आपका एग्जाम है, पूरे वीक पूरे महीने आपने पढ़ाई कर ली, तो अब अगर कल एग्जाम है तो अगर मैं अपने सब्जेक्ट की ही बात करूं तो पॉसिबल ही नहीं है कि आप हिस्ट्री या फिर ज्योग्राफी के सारे चैप्टर्स वर्ड बाय वर्ड पढ़ने बैठ जाओ एनसीईआरटी से। ऐसे में आपको अपने नोट्स ही काम आएंगे।
ठीक है। एंड नोट्स भी एक दिन में नहीं बनते, ओके। तो अगर कल एग्जाम है तो मैं आज नोट्स बनाने नहीं बैठ सकती, तो नोट्स भी पहले से ही, अभी से ही बनाना स्टार्ट कर दो, ओके। नोट्स को हल्के में नहीं लेना, नोट्स बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिना नोट्स के हम लोग सिलेबस टाइम से कवर नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? कीप क्लियरिंग योर डाउट्स। हम लोग जब तैयारी करने बैठते हैं तो पता है क्या होता है, मान लो आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हो तो ऐसा बहुत कम होगा कि पूरा टॉपिक एक बार में आपको क्लियर हो जाए। बीच बीच में आप फंसोगे, बीच बीच में आपको डाउट्स आएंगे। और हम लोग पता है एक गलती क्या करते हैं, जब ये डाउट्स दिमाग में आते हैं हम क्लियर नहीं करते। हम सोचते हैं कि चलो ठीक है ये कोई डाउट है, कल मैम से पूछ के क्लियर कर लेंगे, और उसके बाद कल हम लोग भूल जाते हैं। ये गलती आप बच्चों को नहीं करनी है। आ, जब भी आप तैयारी करने बैठो साथ में एक शीट लेके बैठो, एक पेज लेके बैठो, और जो भी डाउट्स आए दिमाग में उन डाउट्स को आप कहीं ना कहीं लिखते रहो, ठीक है। एंड फिर एक पेज में आपके सारे डाउट्स कलेक्ट हो गए, अगले दिन आप क्या करो, अपने टीचर के पास जाओ, अपने सारे डाउट्स को क्लियर करते रहो, है ना। इसमें एक और चैलेंज जो आप बच्चों को आता है, जो कि आप में से ज्यादातर बच्चे कहते भी रहते हैं, वो ये है कि मैम हम तो डाउट्स को लिख लेते हैं, टीचर्स डाउट को क्लियर नहीं करते, है ना। आई एम श्योर आप में से काफी बच्चों को ये प्रॉब्लम आती होगी। कई बार तो ऐसा भी होता होगा कि जो डाउट आपने सोच रखा था कि मैम जवाब देंगी, सर आंसर देंगे इस डाउट का, सर या मैम जवाब नहीं देते, और उसके बाद क्या होता है, कुछ दिन के बाद एग्जाम में वही डाउट आ जाता है क्वेश्चन में, है ना। तो डाउट कैसे क्लियर करें, ये एक चैलेंज होता है, पर टेंशन मत लो, अभी तुम्हारी दीदी आई है तो सॉल्यूशन दे के जाएंगी, ठीक है। तो अभी मैं उसका सॉल्यूशन भी बता दूंगी। Next, don't skip topics. हम लोग पता है एक और चीज क्या करते हैं, सिलेबस कवर करते टाइम हम लोग छोटे छोटे टॉपिक्स को ना छोड़ देते हैं। हम सोचते हैं कि इसे बाद में करेंगे, और फिर हमें पता है वो बाद में वो टाइम आता नहीं है। फिर एग्जाम के दिन हम रोते हैं कि यार ये टॉपिक तो बहुत इजी था, बस हमने स्किप कर दिया। जैसे अगेन मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूं तो मुझे पता है कि आप लोग ज्योग्राफी में क्या करते हो, मैप को स्किप कर देते हो, है ना। थियरी थियरी सारा याद कर लेते हो, समझ लेते हो, मैप को आप छोड़ देते हो कि एग्जाम के एक दिन पहले देखेंगे, आसान सा ही तो होता है, है ना। और फिर क्या होता है, अगले दिन एग्जाम होता है, आप लोग मैप कवर करना भूल जाते हो। और मैप पता है इतना इजी टॉपिक होता है, अगर आप पांच दस मिनट दोगे इस टॉपिक को तो आपके तीन या पांच मार्क्स, जितने भी मार्क्स का आपका मैप आता है वो मार्क्स आपके पक्के हैं, कोई नहीं छीन सकता आपसे वो मार्क्स। पर हम लोग क्या करते हैं, बाद में करेंगे बाद में करेंगे कह के फालतू में अपने फाइव मार्क्स को कटवा लेते हैं, है ना। सेम होता है हिस्ट्री के डेट्स के साथ।
है ना। मैं तो क्लास में कहती रहती हूँ याद करो याद करो, तुम लोग क्या करते हो, उसे स्किप करते रहते हो, बाद में कर लेंगे, डेट्स ही तो हैं, एक दिन पहले रट लेंगे, एंड फिर वो कभी हो नहीं पाते, फिर एग्जाम में नंबर कटते हैं, है ना। एंड मुझे लगता है मैथ्स में भी तुम लोग ग्राफ वाले चैप्टर्स को, स्टैटिस्टिक्स, इन सबको थोड़ा स्किप कर देते होगे कि ये तो आसान है, बाद में करेंगे। एंड साइंस में डायग्राम्स छोड़ देते होगे कि बाद में करेंगे, और फिर तुम उसे बाद में करते नहीं हो, है ना। तो हमें ये गलती नहीं करनी है, बाकी बच्चे कर रहे हैं उन्हें करने दो, वो टॉपिक स्किप कर रहे हैं कर रहे करने दो। हमें टाइम से सिस्टमैटिक तरीके से बिना टॉपिक्स को स्किप करे पढ़ाई करनी है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस। ठीक है, तो हम लोग अक्सर क्या करते हैं, हम लोग सुबह उठते हैं, बहुत ही प्यारा सा टाइम टेबल बनाते हैं कि आज हमें ये सारी पढ़ाई करके खत्म कर लेनी है। ठीक है, फिर हम लोग क्या करते हैं, पांच मिनट के लिए अपना फोन उठाते हैं और सोचते हैं कि हाँ अभी है बहुत टाइम, पूरा दिन पड़ा है, पढ़ाई कर लेंगे, थोड़ी देर इंस्टाग्राम चला लेते हैं या कुछ और चला लेते हैं, है ना, या कोई गेम खेल लेते हैं। एंड फिर वो पांच मिनट बदल जाता है एक घंटे में, दो घंटे में, तीन घंटे में, एंड फिर उस दिन पढ़ाई नहीं हो पाती। हम सोचते हैं आज तो गेम खेल लिया, कल से पढ़ाई करेंगे। अब ये चीज गलत है, क्योंकि इससे क्या होता है, हम ऐसी एक साइकिल में फंस जाते हैं, अगले दिन फिर से वही करने लग जाते हैं, है ना। तो हमें डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना है। अब हम लोग क्लास टेंथ में हैं, एक साल के लिए हम लोग बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते कि किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में फंस जाएं, किसी गेम के पीछे लग जाएं और पढ़ाई छोड़ दें, है ना। बिल्कुल हम इसे अवॉइड नहीं कर सकते। तो आ, हमें डिस्ट्रैक्शंस को कम करना है, ठीक है। तो इसमें देखो, मैं आपसे ये नहीं कह रही और मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रही कि आप लोग बिल्कुल अपने फोन को बंद कर दो, क्योंकि आप लोग पढ़ाई भी फोन से करते हो, है ना। मैं ये नहीं कह रही कि गेम खेलना ही छोड़ दो, घर के अंदर ही बैठे रहो, बाहर मत जाओ, ये सारी चीजें मैं नहीं कह रही। पर हाँ, हम एक प्रॉपर टाइम टेबल बना सकते हैं और डिसिप्लिन के साथ इस टाइम टेबल को फॉलो कर सकते हैं। ये तो कर सकते हैं। जैसे दिन में अगर आपको गेम खेलना ही है तो एक घंटा, एक घंटा भी नहीं, चलो दो घंटे का टाइम निकाल लिया, उस दो घंटे में एकदम मस्त तरीके से अपने गेम को एंजॉय करो। पर जब दो घंटे खत्म हो जाए बंद कर दो बस। उसके बाद अगले दिन ही आपको अपने गेम को या फिर सोशल मीडिया को, या फिर अगर आप लोग एनिमे देखते हो, कार्टून्स देखते हो, आ, या कोई वेब सीरीज देखते हो, टाइम लिमिट सेट करो और उसे डिसिप्लिन के साथ फॉलो करो। ओके, नेक्स्ट क्या है, सिर्फ रीड करने से, ठीक है, सिर्फ लर्न करने से हमारी प्रिपरेशन नहीं होती कंप्लीट। ओके, सो जब भी आपको लगे कि मैंने बहुत पढ़ लिया है, आ, मुझे इस चैप्टर में सब कुछ आता है, अगले दिन क्या करो, कोई मॉक टेस्ट लगा के देखो, है ना, जरूर कहीं ना कहीं किसी क्वेश्चन में फंसोगे। जब भी हमें ऐसा लगता है ना कि सब कर लिया इस चैप्टर में, कोई दिक्कत नहीं है, अब तो एग्जाम में डायरेक्टली फुल मार्क्स लेके आएंगे, तब आपको क्या करना है, अगले दिन कोई मॉक टेस्ट, ठीक है, इंटरनेट से ही कोई टेस्ट ले लो। इसमें आप बच्चों को दिक्कत आती है कि टेस्ट नहीं मिल रहा है, है ना, इंटरनेट में ढूंढने में टाइम वेस्ट हो रहा है, टेस्ट नहीं मिल रहा है। पर जैसा कि मैंने कहा, मैं कभी बिना सोल्यूशन के नहीं आती, इसका भी सोल्यूशन मैं तुम्हें बताऊंगी क्या है, ठीक है। पर हाँ, मॉक टेस्ट हमें प्रैक्टिस करना। जब भी हमें ऐसा लगता है ना सब आता है, फुल मार्क्स आएंगे, तभी टेस्ट लगा देने, टेस्ट में जरूर तुम्हारे कहीं ना कहीं नंबर कटेंगे, सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट, सैंपल पेपर हमें करना है। ओके, जब भी ऐसा लगे कि अगेन सिलेबस खत्म हो गया है, सब कुछ आता है, सैंपल पेपर करके देखो, ठीक है। cbse के लोग आ, या फिर जिस भी बोर्ड के हो आप लोग, बोर्ड की तरफ से एक सैंपल पेपर आता है, उस सैंपल पेपर को सॉल्व करना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है, पिछले ईयर्स में, पिछले कुछ सालों में किस टाइप के क्वेश्चन बोर्ड वाले बना के दे रहे हैं पेपर में, ये भी हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो सिर्फ याद करने से हमारी प्रिपरेशन पूरी नहीं होगी, हमें बीच-बीच में अपने आप को टेस्ट करना होगा, तभी हम अपने प्रिपरेशन को 100% एफिशिएंसी से कर पाएंगे। नेक्स्ट क्या है, revision is the key to success. Okay, पता है टॉपर्स में और नॉर्मल एवरेज स्टूडेंट के बीच में क्या फर्क होता है? टॉपर्स हमेशा दिल से रिवीजन करते हैं, ठीक है। बाकी बच्चे क्या करते हैं, एक चैप्टर रीड करा, समझ लिया, क्वेश्चन आंसर्स कर लिए, उनको लगता है सब आ गया, फिर वो नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ जाते हैं, है ना। पर ऐसा नहीं करना। काफी सारे बच्चे पता है डाउट्स में ये भी पूछते हैं कि मैम हमारे साथ ऐसा भी होता है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पूरे सिलेबस को तो कवर कर लेते हैं पर कुछ याद नहीं रहता। याद इसलिए नहीं रहता क्योंकि हम लोग रिविजन नहीं करते, ठीक है। तो जब भी आप लोग टाइम टेबल बनाओ, टाइम टेबल में एक पर्टिकुलर टाइम निकालो, एक घंटा या दो घंटा, कि इस टाइम मुझे रिवीजन ही करना है, मैं कुछ नया नहीं पढ़ूंगी या पढ़ूंगा, जो मैंने कल कवर करा है उसी को ही मैं फिर से रीड करूंगी, रिवाइज करूंगी, ठीक है। बार बार करो रिवीजन, ठीक है। रिवीजन का कोई ऐसा नंबर नहीं है कि मैं आपसे कह पाऊं कि दो बार रिवीजन कर लो काफी है, तीन बार कर लो काफी है, नहीं, ठीक है। जैसे ही आपका चैप्टर खत्म हो, आपको अलग से टाइम निकाल के रिवीजन पर रिवीजन करते जाना है और इस पॉइंट से ही आपको सबसे ज्यादा सक्सेस मिलेगा, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज के क्लास का कि हमें रिवीजन बिल्कुल स्किप नहीं करना है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है? बी कंसिस्टेंट। ठीक है, कंसिस्टेंसी के साथ सारा काम करो। क्या मतलब होता है कंसिस्टेंसी का? हम लोग अक्सर क्या करते हैं, एक दिन हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, है ना, एक दिन हम लोग पूरे जोश जोश में छह घंटे या दस घंटे भी पढ़ लेते हैं। अगले दिन हम क्या करते हैं, हमारा वो मोटिवेशन उतर जाता है तो हम बिल्कुल पढ़ाई नहीं करते। उसके बाद पांच छह दिन के बाद फिर से हम दस घंटे पढ़ाई कर लेते हैं, है ना। ऐसे काम नहीं चलेगा। ओके, हमें कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है, रेगुलर तरीके से पढ़ाई करनी है। तो मैं ये नहीं कह रही कि डेली टेन आवर्स या बारह घंटे पढ़ाई करो, जितना भी टाइम आपको बढ़िया लगता है, कंफर्टेबल लगता है, आप उतना उठा लो, ठीक है। इनफैक्ट मेरे हिसाब से तो अगर आपको लगता है कि दो घंटे भी, अगर आप आज से डेली दो घंटे भी पढ़ना स्टार्ट कर दो ना, मोर देन इनफ है। पर इस दो घंटे में आपको एकदम रिलीजियसली दिल से पढ़ाई करनी है, ठीक है। ऐसे नहीं फोन उठा लिया, बीच में मम्मी से बात करने चले गए, ठीक है, बीच में किसी दोस्त से बात कर लिया, नहीं। दो घंटे अगर आप पढ़ रहे हो कंसिस्टेंटली, आज से शुरू कर दो अगर आप, तो भी आप बहुत ही बढ़िया मचा सकते हो बोर्ड्स में। तो एक टाइम फिक्स कर लो जितना भी आपको कंफर्टेबल लगता है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं दो घंटे नहीं, मुझे तो चार घंटे में पढ़ूंगा, पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। पर एक ऐसा टाइम सेलेक्ट करो जो आप रोज कर पाओ, ठीक है। आज चार घंटे पढ़ रहे हो तो पूरे साल डेली चार चार घंटे आपको पढ़ना है, ठीक है। अब देखो अगेन कंसिस्टेंसी में भी दिक्कत आती है, ठीक है, मैं बिल्कुल समझती हूँ, ये बोलना आसान है पर इसे प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। अगर कोई प्रॉपर टाइम टेबल हो, कोई प्रॉपर गाइड हो जो आपको बोले कि बस बहुत हो गया, अब क्लास आ रही है मेरी, आ जाओ टाइम से, प्रॉपर शेड्यूल के साथ आपको पढ़ाए, तब तो ये कंसिस्टेंसी मेंटेन हो सकती है। पर अकेले अगर आप सब कुछ करने बैठ जाओ तो अभी मैंने आपको जो भी पॉइंट्स बताए उन सारे पॉइंट्स में कहीं ना कहीं आप लोग फंसते रहोगे, है ना। तो मैंने आपको लेक्चर की शुरुआत में कहा था कि इनमें कुछ पॉइंट्स में आपको प्रॉब्लम आ रही होगी, पर अगर मैं आप बच्चों से मिलने आई हूं तो मैं कोई सॉल्यूशन भी लेके आई हूं। ओके, सॉल्यूशन ये है कि हम लोग आप बच्चों के लिए ला रहे हैं ACHIEVERS BATCH 3.0। तो अगर आप बच्चों का सपना है कि क्लास टेंथ में टॉप करना है, बोर्ड एग्जाम में मचा के आना है, तो ये कोर्स ACHIEVERS BATCH आप बच्चों के लिए है। ACHIEVERS BATCH में है हमारे doubtnut के टॉप टीचर्स और आप बच्चों के सारे फेवरेट टीचर्स। कुछ स्पेशल फीचर्स हैं हमारे इस कोर्स के। इस कोर्स में एक नहीं बल्कि दो दो टीचर्स की गाइडेंस मिलेगी आप बच्चों को। तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे ना कि कैसे हमारे दिमाग में बहुत सारे डाउट्स होते हैं, पर कई बार स्कूल टीचर्स उन डाउट्स को क्लियर नहीं कर पाते। उसका सॉल्यूशन इस कोर्स में है। दो टीचर्स की गाइडेंस आप बच्चों को मिलेगी। एक टीचर नॉर्मल हमारी क्लास को लेंगे, दूसरी टीचर कॉमन सेक्शन में आप बच्चों के सारे डाउट्स को क्लियर करते रहेंगे। एंड हमारे ये जो डाउट सॉल्विंग टीचर्स हैं ये सुपर हार्ड वर्किंग हैं। ये सुबह छह बजे से लेके रात के बारह बजे तक सिर्फ आप बच्चों के लिए सारे डाउट्स को सॉल्व करते रहेंगे। नाइन्टी परसेंट से भी ज्यादा डाउट्स टू मिनट से भी कम टाइम में हम लोग क्लियर कर देते हैं। टू मिनट तो बहुत ही कम टाइम है, है ना। जितने में आप लोग कोई नया डाउट पूछोगे उतने में हम लोग आपके काफी सारे डाउट्स को निपटा चुके होंगे। और क्या है इस कोर्स में, हम आपको डिटेल्ड लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे। ऐसा नहीं ऊपर ऊपर से जल्दी जल्दी सिलेबस खत्म करने के लिए हमने भगा दिया चैप्टर को, नहीं, इन डिटेल हम आपको पढ़ाएंगे, रोज होमवर्क देंगे। कंसिस्टेंसी की बात हो रही थी ना कि किसी गाइड की जरूरत पड़ती है, है ना, किसी प्रॉपर टाइम टेबल की जरूरत होती है कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए, तो आपके गाइड हम लोग बनेंगे और आपको रोज होमवर्क देंगे ताकि आप लोग डेली प्रैक्टिस करो। नोट्स की भी हम लोग बात कर रहे थे कि कैसे नोट्स बनाने में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, है ना, तो नोट्स हम आप बच्चों को प्रोवाइड करेंगे। चैप्टर वाइज बहुत ही बढ़िया नोट्स इस कोर्स में आपको दे दिए जाएंगे। साथ ही साथ टीचर स्लाइड्स, आपकी टीचर्स जो इतनी ब्यूटीफुल स्लाइड्स लेके आती हैं आप बच्चों को समझाने के लिए, वो स्लाइड्स भी आप बच्चों को प्रोवाइड कर दी जाएंगी। चैप्टर वाइज टेस्ट, अभी हमने इस सेशन में समझा कि टेस्ट कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो चैप्टर वाइज टेस्ट हम लोग आप बच्चों के लिए दिलाएंगे ताकि आप बच्चों को भी आइडिया लगता रहे कि आपकी पढ़ाई प्रिपरेशन कैसी चल रही है। साथ ही साथ एनसीईआरटी वीडियो सॉल्यूशन, एनसीईआरटी बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे क्लास टेंथ के प्रिपरेशन में, इसीलिए एनसीईआरटी के क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस भी हम आप बच्चों को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो as a friend, as a teacher, मैं आप बच्चों को जेन्युइनली बता रही हूँ कि ये कोर्स बहुत ज्यादा अच्छा आपके लिए एंड बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल भी है, इसके कॉस्ट वगैरह बहुत ज्यादा कम है। एंड आप लोग मुझे, आप में से काफी सारे बच्चे मुझे दीदी भी बोलते हैं, तो as a elder sister like figure मैं आपको ये बिल्कुल रेकमेंड करना चाहूंगी कि हमारे इस कोर्स को जल्द से जल्द ज्वाइन करो, ठीक है। और डिटेल्स के लिए इस कोर्स के लिए आपको कुछ नहीं करना, आप हमें कॉल करो, नंबर है zero one two four seven one five eight two five zero, ठीक है। अगर आपको कुछ भी जानना है इस कोर्स के बारे में, इस नंबर पे कॉल करो एंड आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। तो I am sure मैंने आज आप बच्चों की काफी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया एंड आप बच्चों को काफी कुछ सीखने को मिला होगा आज के इस सेशन से। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर आपके दिमाग में ऐसे और भी कोई डाउट्स हैं, क्लास टेंथ से रिलेटेड और भी कोई प्रॉब्लम्स हैं, तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। चलो बच्चों, so that's it for today, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.